ओ हेलो, सुन रहे हो क्या? तुमसे कह रही हूँ मैं। क्या लगा तुम्हें? हाँ मैं बचाओ बचाओ ऐसे चिल्लाऊंगी? हाँ बचाओ बचाओ चिल्लाओगे तुम थोड़ी देर बाद लॉकअप में जो पुलिस के डंडे पड़ेंगे तुम्हें तब। तुम्हें क्या लगा हाँ एक अकेली पुलिस वाली को तुमने किडनैप कर लिया है? नहीं बेटा, तुमने पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को किडनैप किया है। पूरे शहर की पुलिस ना तुम्हें नोच खाएगी, समझ रहे हो तुम? मेरी शक्ल पे मत जाना, बहुत क्यूट दिखती हूँ मैं लेकिन बहुत ज्यादा डेंजरस हूँ, समझ रहे हो? मेरी खोपड़ी खिसक गई ना तो तुम्हारे मुंह से एक ही बात निकलेगी, दरोगा जी देखे तो बात मगर तुमसा नहीं देखा। बात कर रहे हो, सुन रहे हो क्या? तुमसे बात कर रही हूँ मैं, सुनो ना, देख भी नहीं रहे हो। मम्मी क्या क्या क्या? हाँ डर लग रहा है मुझे, ऐसा लग रहा है तुम्हें? हाँ नहीं, मैं मुझे कोई डर वर नहीं लग रहा है, समझ रहे हो? मम्मी पट्टी हटा दो, पट्टी हटा दो, पुलिस आ जाएगी तुम्हें।
बहुत बकबक करती है ना तू।
छोड़ो।
हेलो, अरे क्या है ये, कितना बोलती है। अगर ऐसे ही दिमाग खाती रही ना तो मैं तुम्हारे ऑर्डर का वेट नहीं करूंगा, मैं खुद ही मार दूंगा इसे। अभी बोलो, उठा तो लिया है, मारना कब है? हाँ हाँ पता है पुलिस है, ऐसे नहीं मार सकते, लेकिन मारना तो है ना फिर।
माँ कुछ खा लो, ऐसे तो तबीयत खराब हो जाएगी, कुछ खा लो।
कुछ अच्छा नहीं लग रहा है बिल्ले। हम अपने आप को इतना बेबस महसूस कर रहे हैं ना कि क्या बताएं तुमको। समझ में नहीं आ रहा है कहाँ होगी हमारी बच्ची, कहाँ ढूंढे उसे। शिवजी, शिवजी बचाइए हमारे संतू को, आप ही की बच्ची है वो।
आप लोग चाहते हैं ना कि Santosh शर्मा सही सलामत घर वापस आए?
ये भी कोई पूछने वाला बात है maddam sir.
Maddam sir अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें बस।
आप बस बताइए कैसे पता चलेगा?
तो यहाँ ये और हमारी बात ध्यान से सुनिए, समझ में आ गया?
जी समझ तो गए maddam sir, मगर डीएसपी सर की ऑर्डर की तलवार आपके सर पर लटक रही है। विभागीय कार्यवाही भी आप पर शुरू हो चुकी है। ऐसे में अगर थोड़ी भी गड़बड़ हो गई तो मामला और बिगड़ जाएगा।
Santosh शर्मा से बढ़कर कुछ भी नहीं है PushpaJi. उसे सही सलामत वापस लाने के लिए हम कोई भी कीमत चुकाने को तैयार हैं।
कहाँ जा रही हैं हसीना जी?
हम आपके हर सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझते, क्योंकि आप ना ही हमारे सीनियर हैं और ना ही इस थाने के शुभचिंतक।
ऑन ड्यूटी कलीग्स तो है ही ना, बस उसी नाते पूछ रहा था। अगर आप Santosh शर्मा को ढूंढने जा रही हैं तो बस इतना ही कहूंगा कि आपको नहीं जाना चाहिए। सिर्फ इसलिए नहीं कि डीएसपी सर के ऑर्डर्स हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि इस समय आप बहुत ही बड़े इमोशनल ट्रॉमा से गुजर रही हैं। क्योंकि जहां तक हमारा लॉजिक कहता है, गुस्से और जज्बात का कॉम्बिनेशन बहुत ही खतरनाक होता है। इन दोनों के बेस पर लिए गए फैसले अक्सर बहुत ही खतरनाक साबित होते हैं Haseena mallik.
हमें अपने इमोशन से डील करना बहुत अच्छे से आता है मिस्टर अमर विद्रोही। हम सबसे पहले एक पुलिस वाले अपने खाकी के फर्ज और अपने जाती फर्ज के बीच के बैलेंस को बहुत अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं।
जब तक यहाँ हूं ये थाना मेरी भी जिम्मेदारी है Haseena mallik, Santosh शर्मा भी। उन्हें ढूंढना, उनकी हिफाजत करना और सही सलामत उन्हें वापस लाना, ये भी मेरी जिम्मेदारी है। और मैं अपनी हर जिम्मेदारी बखूबी निभाता हूँ, ये भी निभाऊंगा, भरोसा कीजिए मुझ पर।
बात भरोसे की है ही नहीं मिस्टर अमर विद्रोही, बात दिल के रिश्ते की है और ये बात आप कभी समझेंगे ही नहीं। इसलिए आपको जो ठीक लगता है वो आप कीजिए और हमें जो ठीक लगता है वो हम करेंगे।
तो एक बात याद रखिएगा, एक दूसरे के रास्ते में ना आए तो अच्छी बात होगी। अगर ऐसा होता है तो मेरी पहली प्रायोरिटी मेरी ड्यूटी होगी, जज्बात नहीं।
हर कोई जज्बाती हो भी नहीं सकता मिस्टर अमर विद्रोही, उसके लिए खास लोग होते हैं। वो कहते हैं ना, मोहब्बत के लिए भी हैं कुछ खास दिल मखसूस, ये वो नगमा नहीं जो हर साज पर गाया जाए।
ये क्या जाने टीम क्या होती है।
और आप क्या जाने सीनियर क्या होते हैं। पिछले कई सालों से मेरा ये हाथ ठीक से काम नहीं कर रहा है। सीनियर्स ने मुझे ड्यूटी के लिए डिस्क्वालीफाइड डिक्लेयर कर दिया था। कोई भी एसएचओ मेरे साथ काम करने के लिए तैयार नहीं था। तब ये अमर सर, इन्होंने ना सिर्फ मुझे ड्यूटी पर वापस लगवाया बल्कि अपने साथ रखा और आज तक साथ निभा रहे हैं। ये अमर विद्रोही, ये कितने बड़े ऑफिसर हैं ना, ये अलग बात है, पर इंसान बहुत बड़े हैं और ये मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता PushpaJi, कोई नहीं।
सर हमको समझ में नहीं आ रहा कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं। हमें तो संतू को ढूंढना चाहिए ना। हम ऐसी जगह समय बर्बाद काहे कर रहे हैं जहाँ हम आ चुके हैं, हमने अच्छे से तफ्तीश भी कर लिया सर।
आपको याद है karishma singh, मैंने आपसे क्या कहा था? नॉर्मल इन्वेस्टिगेटर चीजों को देखकर क्राइम ऑब्जर्व करता है और एक शार्प इन्वेस्टिगेटर चीजों को सुनकर क्राइम ऑब्जर्व करता है, क्योंकि हर चीज अपनी कहानी खुद कहती है, बस कोई सुनने वाला चाहिए। एक बार फिर से चेक कीजिए, हर चीज को बारीकी से देखिए। चाहिए।
जी सर।
ये देखिए karishma singh,
सर ये तो
Santosh शर्मा का डंडा और उस पर लगे ये खून के धब्बे, मतलब Santosh शर्मा और उसके हमलावर के बीच में फिजिकल स्ट्रगल भी हुआ था। वो देखिए karishma singh, फ्लोर की तरफ देखिए, क्या नजर आ रहा है?
सर ये ऐसा लग रहा है कुछ गिरा है और किसी ने साफ किया और वो अच्छे से साफ भी नहीं हुआ है, मतलब ऐसे गंदे कपड़े से साफ हुआ ऐसा लग रहा है।
तो किसने किया होगा फिर ये?
सर जाहिर सी बात है हमलावर नहीं किया है ताकि वो फिंगरप्रिंट्स या कोई भी इसमें निशान हो तो ना रह सके, कोई भी सबूत ना बच सके।
दिमाग लगाइए karishma singh, सोचिए, कुछ ना कुछ जरूर पता चलेगा।
सर ये देख रहे हैं आप, किसी दवाई की शीशी का ढक्कन, दवाई का शीशी नहीं मिला लेकिन सिर्फ ढक्कन मिला।
टूटा हुआ ग्लास, कांच के बिखरे हुए टुकड़े, डंडे पर लगे हुए खून के धब्बे और कमरे की आधी अधूरी सफाई। कुछ समझ में आ रहा है ऐसा ही karishma singh? ये सारी चीजें कहानी के वो बिखरे हुए टुकड़े हैं जिन्हें अगर थोड़ी सी होशियारी से जोड़ दिया जाए तो यहाँ क्या हुआ था उस बात का पता बड़ी आसानी से चल जाएगा।
तो चलिए जोड़ते हैं उन टुकड़ों को। तो मेरे ख्याल से हुआ कुछ यूं होगा। हमलावर ने घर में एंटर होते ही सबसे पहले Santosh शर्मा को बेहोश कर दिया होगा। उसके बाद बेहोशी की दवा की शीशी खोली गई। शीशी की सारी गोलियां पानी के इस गिलास में डालकर मिलाई ताकि Santosh को पिलाए और Santosh की मौत क्लियर कट एक सुसाइड लगे, जो Santosh शर्मा ने जानबूझकर अपनी मर्जी से अपनी जान लेने के लिए खाई। जब हमलावर ने Santosh शर्मा को नींद की गोलियां खिलाने की कोशिश की होगी तब तक Santosh शर्मा को थोड़ा सा होश आ चुका होगा और थोड़े से होश में उसने हमलावर का विरोध किया होगा। जाहिर है अब हमलावर ने Santosh को काबू में रखने के लिए उसे फिर से बेहोश किया होगा। अब Santosh शर्मा को मारना और उसकी मौत को सुसाइड डिक्लेयर करना तो पॉसिबल नहीं था। हमलावर का पूरा प्लान फेल हो चुका था और ये पूरा मामला सुसाइड का लग सके इसलिए हमलावर को किसी ऐसी चीज की जरूरत थी जिसे वो Santosh शर्मा के खिलाफ यूज कर सके, और उसे मिला वो नोट। फाइनली उसे उस सिचुएशन में जो सूझा उसने किया। उसने यहाँ जो हुआ उसके सबूत मिटाने की पूरी कोशिश की, साफ सफाई की यहाँ की, और बेहोश Santosh को लेकर यहाँ से चला गया।
सर, ये मर्दों का दाढ़ी मूछ बनाने वाला रेजर, ये संतू के यहाँ क्या कर रहा है?
क्या श्रीमान दीवान, हर वक्त बस काम काम काम, कभी तो कर लीजिए ना थोड़ा सा विश्राम। जाइए जाकर कराइए थोड़ा जलपान। अरे <laughs> हम तो कविता बोल गए, वैसे तो हम कभी कविता करते नहीं मगर <laughs> आज अचानक। कहने का मतलब ये है कि जाइए थोड़ा चाय वाय पीकर आइए, जाइए।
आज आपको हमारी चिंता कैसे हो रही है?
इंसानियत हम में भी है, इसलिए इंसानियत के खातिर पूछ रहे हैं कि जाइए जाए जाकर चाय वाय पीकर आइए।
वैसे बात तो आपने सही की, चाय पीने की इच्छा तो हो रही है।
हो रही ना, तो फिर देर किस बात की, जाइए तुरंत पी के आइए, अपनी इच्छा पूरी कीजिए, वरना ये अगर इच्छा अधूरी रह गई ना तो आपकी आत्मा यहीं हवेली में भटकती रहेगी चाय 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 करते हुए।
चाय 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 चाय। ये लीजिए दीवान जी, बदनाम स्पेशल चाय।
देखिए आपने चाय कही और चाय भी आ गई। <laughs>
जी। फोन बज रहा है, जाइए।
नहीं, इस बार आप जाइए और फोन उठाइए।
क्या बात कर रहे हैं आप? नहीं, हर बार आप कहते रहते हैं ना औरतें हमेशा आगे आगे करती है, मर्दों को कुछ करने ही नहीं देती। हमें नहीं सुनने आपके ताने, जाइए फोन उठाइए।
नहीं, इस बार हमें कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि क्या है ना, आपकी हसीना मैडम फिलहाल ऑफिशियली इस कंपटीशन से बाहर है और Santosh शर्मा का केस तो हमारे सर संभाल ही रहे हैं, तो कोई बात नहीं, आप जाइए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Excuse me madam,
अब जी कहिए।
अब मुझे रिपोर्ट लिखाना है।
रिपोर्ट लिखानी है? रिपोर्ट लिखानी है? <clears throat> हमारी तरफ क्या देख रहे हैं, जाइए रिपोर्ट लिखाइए। नहीं हम नहीं ले सकते ना केस, डीएसपी सर का ऑर्डर है maddam sir के लिए, तो जाइए आप ही अपने नंबर बढ़ाइए।
आप आइए हमारे साथ, बैठिए, बताइए।
जी मेरा मोबाइल खो गया है, उसी की कंप्लेंट निकालनी है।
हेलो मलाइका, <laughs> हमारे यहाँ खाना बनाने आती है। सब्जी बनाओ भिंडी की।
PushpaJi जय हिंद, जय हिंद।
जय हिंद maddam sir.
कुछ मिला Santosh के फोन से?
समझ में नहीं आ रहा है maddam sir, क्या बताएं आपको, इस संतू के साथ पता नहीं क्या चल रहा था।
क्यों, ऐसा क्या हो गया?
उसके फोन रिकॉर्ड से पता चल रहा है maddam sir, उसने कल किसी डॉक्टर दामिनी खन्ना को मैसेज किया था। डॉक्टर दामिनी खन्ना एक मनोचिकित्सक है, वो क्या कहते हैं उसे,
साइकियाट्रिस्ट।
हाँ वही
हाँ, लेकिन PushpaJi Santosh को अचानक साइकियाट्रिस्ट की जरूरत क्या पड़ गई?
वही तो हमें भी समझ में नहीं आ रहा है maddam sir, क्यों।
अच्छा ठीक है, मैसेज में क्या लिखा था?
मैसेज में हाँ 2 लाइन का मैसेज है, पढ़ के सुनाते एक minute. I am feeling very depressed, I need to meet you.
Santosh Sharma depress थी? मतलब चीता बिल्कुल सही कह रहा था कि Santosh ने जो है पॉलीग्राफ टेस्ट का जरूरत से ज्यादा ही स्ट्रेस ले लिया।
और हमें पता ही नहीं है बच्ची किस तकलीफ से गुजर रही है। और वो भी नालायक, एक छोटा सा पिंपल भी आता था ना तो दिन में 50 बार हमारे कान खाती थी, PushpaJi देखिए पिंपल आ गया, पिंपल आ गया। और इतनी बड़ी बात उसने हमसे एक बार भी नहीं कही, और हम पर इतना भी भरोसा नहीं कर सकती थी वो। आने दीजिए, वापस आने दीजिए उसे, ऐसा कंटाप लगाएंगे ना कि वो पुष्पे को कभी भूल नहीं पाएगी।
PushpaJi देखिए, प्लीज प्लीज आप खुद को संभालिए, इस तरह से आप टूट जाएंगी तो हम सबका क्या होगा? आपने डॉक्टर का नाम क्या बताया?
डॉक्टर दामिनी खन्ना।
ठीक है, उनका एड्रेस हमें मैसेज कीजिए जल्दी।
जी भेजते हैं, अभी भेजते हैं।
हाँ, जय हिंद।
Doctor Damini.
Yes.
I am so sorry, हम इस तरह से बिना परमिशन के अंदर आ गए हैं, लेकिन ये किसी की जिंदगी का सवाल है। हमें आपसे बस 2 मिनट बात करनी है।
It's okay, कहिए क्या बात करनी है?
हाँ, आप शायद पेशेंट के साथ हैं, हम बाहर चलकर बात करें?
नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। She is not my patient, she is Anushka Mittal, founder of big and famous pharma company Muskaan, और इस हॉस्पिटल की ट्रस्टी भी। Hope you know her.
Of course, Anushka Mittal, pharma queen, आपको कौन नहीं जानता।
SHO Haseena Malik को भी आज की डेट में कौन नहीं जानता। अगर आपको एतराज ना हो तो क्या मैं यहाँ रुक सकती हूँ? हो सकता है कि मैं आपकी कोई हेल्प कर दूँ।
जय हिंद दीवान जी। बताइए, Santosh के मैसेज चेक किया आपने? कुछ हाथ लगा उसके फोन से? एनी क्लू, कोई इशारा?
अब सर क्या ही बताए आपको, फोन हाथ में लगे तो कुछ पता चले ना। पर सर यहाँ तो Santosh शर्मा का फोन ही गायब है। सर ये पक्का इन्हीं का काम है, ये चाहते ही नहीं कि हमारे हाथ में फोन आए और हम ये केस सॉल्व करें। अब आप बताइए सर मैं क्या करूं?
नहीं नहीं, फिलहाल आप कुछ मत कीजिए, मैं देखता हूँ क्या हो सकता है।
ठीक है सर, जय हिंद सर।
जय हिंद।
क्या वो सर, कुछ दिक्कत है?
नहीं नहीं, सब ठीक है, आप प्लीज आगे से राइट लीजिए।
जी।
इन्हें जानती हैं?
ये तो वही लड़की है।
कौन कौन लड़की?
कल ही तो आई थी मेरे पास, काफी डिस्टर्ब थी अपनी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को लेकर और डिप्रेस भी लग रही थी। मैंने कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब की थी, पता नहीं उसने ली है कि नहीं।
आपने मेडिसिन दी थी, लेकिन हमें तो ऐसा कुछ नहीं मिला उसके पास।
बात क्या है मैडम, ये ठीक तो है ना?
नहीं, ये लड़की गुमशुदा है, हम इसी को तलाश कर रहे हैं।
ओ गॉड, कितने केयरलेस है आजकल के यंगस्टर्स। मेरी प्रिस्क्राइब मेडिसिन ली होती तो अभी तक ठीक हो जाती और कहीं गई भी नहीं होती। काश इन यंगस्टर्स को कोई समझाए कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो बात करें अपनी फैमिली से, फ्रेंड्स से। पता नहीं क्या आजकल के जनरेशन कुछ शेयर नहीं करना चाहते हैं। इसीलिए तो माई ट्रबल शूटर नाम की सोल्यूशन पिल उसको प्रिस्क्राइब की थी, जो आजकल के यंगस्टर्स के इन्हीं प्रॉब्लम को ध्यान में रखकर बनाई गई है, ताकि इन युवाओं की जान बचाई जा सके।
इनकी बातों से तो ऐसा लग रहा है कि Santosh शर्मा ने सुसाइड किया है। नहीं, हम ये नहीं मान सकते, बात कुछ और है, हमें पता लगाना होगा।
अफसोस हसीना जी, इतनी सीनियर ऑफिसर होकर भी लगता नहीं कि आपको प्रोटोकॉल की कोई परवाह है। डीएसपी सर ने साफ साफ कहा था कि आप थाने में आने वाली किसी भी एक्टिविटी में शामिल नहीं होंगी, और मैंने भी आपको इस केस को लेकर वार्न किया था, लेकिन आप फिर भी मेरी इन्वेस्टिगेशन में दखल दे रही हैं।
अब आप हमारी बात ध्यान से सुनिए मिस्टर अमर विद्रोही। आपके लिए एक मामूली सा केस है, लेकिन हमारे लिए हमारे घर की एक बच्ची खो गई है, इसलिए हमारे लिए इस वक्त इस केस से ज्यादा जरूरी कुछ भी नहीं है। और Santosh शर्मा को ढूंढने के लिए हम कोई भी सैक्रिफाइस करने को तैयार है। हमारे लिए ये नौकरी, ये वर्दी, प्रोटोकॉल कुछ भी मायने नहीं रखता। अगर आपको ये बात समझ में आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, वरना प्लीज आप अपना काम करिए और हमें हमारा काम करने दीजिए।
ठीक है, अगर आपको लगता है जो आप कर रही हैं वो सही है तो बस इतनी सी बात मान लीजिए मेरी, मुझे अपने साथ आने दीजिए, ताकि आप हमारी इन्वेस्टिगेशन में दखल भी ना दे पाएँ और जाने अनजाने में कोई प्रोटोकॉल भी ब्रेक ना कर पाएँ। प्लीज़ इतनी बात तो आप मान ही सकती हैं मेरी,
अच्छा ठीक है, लेकिन आप हमारे किसी भी काम में दखल अंदाजी नहीं करेंगे।
प्रॉमिस।
अरे
karishma singh, आप जा सकती हैं। अब ये केस हम दोनों मिलकर देख लेंगे। थाने में मिलते हैं। Thank you.
जय हिंद।
जय हिंद। प्लीज
अरे ये कहाँ लिया है, कहाँ रोक दिया आपने गाड़ी?
उतरिए हसीना जी।
हम क्यों उतरे? देखिए आप चलिए, हम कहीं नहीं उतरने वाले।
हसीना जी मेरी बात सुनिए, उतरिए प्लीज।
अरे दिमाग खराब है आपका, आप पागल हो गए, आपका दिमाग खराब हो। ये क्या कर रहे हैं आप? अमर विद्रोही हम आपसे बात कर रहे हैं।
I am sorry Haseena ji, करना तो नहीं चाहता था, लेकिन आपने कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ा मेरे पास। मैं जानता हूँ इस केस के साथ आप बहुत इमोशनली कनेक्टेड हैं और Santosh शर्मा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे भी तो अपनी ड्यूटी करनी है ना, जो आप मुझे करने नहीं दे रही। मेरी इन्वेस्टिगेशन के बीच में आकर डिस्टर्ब कर रही हैं आप। देखिए थोड़ी देर की बात है, प्लीज एडजस्ट कर लीजिए मेरे लिए। उसके बाद I promise you मैं Santosh शर्मा और उसके हमलावर को लेकर आकर मैं आपको रिलीज कर दूंगा, पर थोड़ी देर के लिए प्लीज एडजस्ट कर लीजिए। मिलते हैं, जल्दी मिलते हैं, बाय।
अरे क्या पागल है क्या आपका दिमाग? अमर विद्रोही, अमर विद्रोही।